नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel all informer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम एक नई कई बड़ी खबरों के साथ आपके पास आए हैं, जिसमें कि STET परीक्षा और साथ ही साथ बिहार के प्रारंभिक छठे चरण के नियोजन को लेकर भी एक बहुत बड़ी खुशखबरी आज के पेपर में आई है, जो कि बहुत ही जल्द शुरू हुई है। काफ़ी समय से लंबे मामले लटके हुए थे और अभी इस पर स्थिति स्पष्ट हो गई है, बहुत ही जल्द ये बहाली शुरू होने वाली है। पर उससे पहले एक और बड़ी बात आपको बता दें कि इसमें जुलाई 2019 में CTET पास करने वाले डीएलएड वालों को ही मौका मिलेगा या बीएड करने वाले ऑलरेडी इसमें अप्लाई कर चुके हैं। पर ऐसे में देखिए, बहाली जब कोर्ट में गई थी तो उम्मीद लगाया जा रहा था कि दिसंबर में जो CTET की परीक्षा हुई थी उसमें जितने भी लोग एन आई ओ एस वाले हैं, जो डी एल ई डी पास है, उन्हें भी मौका मिलेगा या बीएड वालों को भी मौका मिलेगा, ये ऐसा उम्मीद था, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं। आज के पेपर में देखिए स्पष्ट है, जुलाई 2019 में CTET पास डीएलएड वालों को ही मौका मिलेगा, इसमें दिसंबर वालों को मौका नहीं मिलेगा। और यह भी है कि देखिए शिक्षा विभाग की तरफ से भी स्पष्ट कर दिया गया है, जल्द ही तिथि जारी करके इस बहाली को आगे बढ़ाया जाएगा और जल्द से जल्द मेगा सूची बनाकर आपका अपॉइंटमेंट लेटर आपको जारी किया जाएगा। पर बिहार है, इतनी जल्दी बहाली होने वाली नहीं है, क्योंकि ये स्पष्ट है दिसंबर में जितने लोग पास हैं डीएलएड साथ ही साथ बीएड CTET जितने भी लोग पास हैं वो अभी कोर्ट का मामला खटखटाएंगे ताकि उन्हें भी बहाली का मौका दिया जाए। और ऐसे में अगर ऐसा हुआ तो सब सीधा सीधी बात है, आप समझदार हैं, खुद समझ सकते हैं कि मामला और आगे बढ़ेगा, क्योंकि जैसे ही मामला कोर्ट में गया मामला आगे बढ़ना ही बढ़ना है। आपको बता दें, अभी कुछ दिन पहले जोर शोर से जितने भी दिसंबर में D L E D N I O S से करने वाले लोग हैं, साथ ही साथ B Ed C TET pass है, उन लोगों ने अभी कुछ दिन पहले ही सचिवालय में पत्र भेजा था और ये मांग की थी कि जिसने जितने भी लोग CTET दिसंबर में पास हैं उन्हें भी इस शिक्षक बहाली में मौका दिया जाए। पर जो शिक्षा विभाग के आई ए एस रंजी, रंजीत जी हैं, उनकी तरफ से भी कल शाम को सात बजे लाइव आके, साढ़े सात बजे लाइव आके बताया गया कि ये स्थिति स्पष्ट की गई कि इसमें सिर्फ जुलाई तक वालों को ही मौका दिया जाएगा, उसके बाद वालों को मौका नहीं दिया जाएगा। चलिए अब बात करते हैं STET के बारे में। देखिए STET में बिहार के अभ्यर्थियों को ए बी पी पी का पूरा सपोर्ट मिला है और इसको लेके एक धरना भी दिया गया है पूरा राष्ट्रव्यापी 26 मई को। आपको बता दें, एक सप्ताह के अंदर ही इस पर सुनवाई होने वाली है। मामला भी कोर्ट में दर्ज हो चुका है सरकार के खिलाफ कि बिना किसी आ, सूचना के सरकार ने इस परीक्षा को रद्द कर दिया और इस पर बैठक भी चल रही है सरकार की तरफ से भी, और छात्र भी पूरे जोर शोर से लगे हुए हैं ताकि जल्द से जल्द इस परीक्षा को परिणाम को घोषित कराया जाए। देखिए ऐसे में पूरी उम्मीद है, क्योंकि सरकार एक तो चुनाव है और सरकार खुद अपने ही कथनी में फंस चुकी है। तो देखिए आने वाले समय में क्या होता है, जैसे ही केस नंबर फाइल होता है, केस की सुनवाई की डेट, तिथि, सब चीज़ इस अपडेट आपको मिलेगा इस चैनल पे। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद और बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय शिक्षा।